मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। तो स्टार्ट करते हैं आज क्लास, और आज की क्लास में हम आप लोगों को निश्चित समाकलन पढ़ाएंगे। अभी तक आप लोगों ने अनिश्चित समाकलन पढ़ा है, प्रश्नावली 7.1 से लेकर प्रश्नावली 7.7 तक। और आज इस क्लास में हम आप लोगों को पहचान भी बताएंगे निश्चित समाकलन की और अनिश्चित समाकलन की। तो यहाँ पर आप लोगों को देख लेना है फलन एफ एक्स का समाकलन, तो इसको बोलते हैं अनिश्चित समाकलन। जब आप लोगों को समाकलन में लिमिट दिख जाए ए से बी और फलन एफ एक्स का समाकलन करना पड़े तो इसको बोलते हैं निश्चित समाकलन। और यहाँ पर जो आपको लिमिट दिख रही है ए से बी, तो नीचे ए दिख रहा है, इसका नाम होता है, इसका नाम होता है निम्न सीमा। और लिमिट में जो ऊपर आपको यहाँ पे दिख रहा है बी, उसका नाम होता है उच्च सीमा। तो इसके लिए हम आपको फार्मूला लिखाएंगे और याद कर लेना है। और जो नए बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक समाकलन स्टार्ट नहीं किया है, स्टार्ट करने वाले हैं, तो वो नए बच्चे MathsByManavSir चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वहां पर हमने समाकलन स्टार्ट किया है, प्रश्नावली 7.1 हो चुकी है, प्रश्नावली 7.2 भी हो चुकी है और प्रश्नावली 7.3 भी हो चुकी है। और प्रश्नावली 7.4 का बेसिक वहां पर पढ़ाएंगे। वहां पर भी गर्दा उड़ रहा है और यहाँ पर भी गर-, गर्दा उड़ रहा है। जय महाकाल। जल्दी लग जा सवाल, नहीं तो पेपर में हो जाएगा बवाल। पेपर में नहीं बवाल होगा। सबसे पहले आप लोगों को निश्चित समाकलन के लिए एक फार्मूला याद करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं। अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर दिया करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड सर्किल में। तो फार्मूला निश्चित समाकलन के लिए हम लिखाएंगे और आपको याद कर लेना है। तो यहाँ पे देख लो, ए से बी लिमिट है और फलन एफ एक्स डी एक्स बराबर बाद में लिखेंगे, पहले यहां पर आप लोगों को लिख लेना है इसका नाम उच्च सीमा बोलते हैं इसे, और इसको बोलते हैं निम्न सीमा। अपर लिमिट बोलते हैं इसको, लोअर लिमिट बोलते हैं। अब देखो यहाँ पे लिमिट की जानकारी आपको हो गई है। जो नीचे लिमिट होती है वो निम्न सीमा होती है, मीन्स छोटी सीमा होती है। जो ऊपर लिमिट होती है बी आपको दिख रही है, उच्च सीमा बोलते हैं और अपर लिमिट बोलते हैं। बड़ी लिमिट होती है ऊपर वाली और नीचे वाली लिमिट होती है छोटी। अब देखो यहाँ पे आपको फलन दिख रहा है एफ एक्स स्मॉल एफ में, जब इसका समाकलन करेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाता है कैपिटल एफ में।
ये बात आपको पता हो। अब यहाँ पर क्या करेंगे, जब समाकलन हो जाता है तो लिमिट का यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे ए से बी है तो नीचे ए है तो नीचे आपको ए लिखना है, और ऊपर बी है तो आपको ऊपर बी लिखना है, ठीक है, ऐसा करके लिख लेना है। अब इसके बाद लिमिट आपको रखना है। सबसे पहले आपको अपर लिमिट रखना है, उसके बाद लोअर लिमिट रखना है। देखो कैसे हम आपको बताते हैं। और x के स्थान पर आपको रखना है। जैसे जब b हम रखेंगे और लिमिट जो होती है वो चर x की होती है। अगर यहाँ पे d के पास में x है, अगर d के पास में x है तो ये लिमिट जो होती है वो चर x की होती है। तो तभी हम बोलते हैं जहां पे x चर आपको दिख रहा है वहीं पर आपको लिमिट रखना है। तो b जब यहाँ पे रखेंगे हम तो यह b मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपर लिमिट का यूज करना है, फिर माइनस के बाद में लोअर लिमिट का यूज करना है। तो इस फार्मूले को आपको याद कर लेना है, हम बॉक्स में ले लेते हैं इसे। अब इसका यूज हम बताएंगे, कुछ उदाहरण इसके हम लेंगे और आपको समझाएंगे। अभी हमने यहाँ पे फलन एफ एक्स ले लिया है और फार्मूला यहाँ पे लिख दिया है, इसको याद कर लेना है, इसकी जरूरत पड़ेगी आगे जो प्रश्नावली पढ़ाएंगे वहां पर, ठीक है, तो वहां पर इसकी जरूरत पड़ेगी। तो देख लो इसका हम यूज कैसे करते हैं निश्चित समाकलन में। तो उदाहरण यहाँ पे देख लो, सबसे पहले उदाहरण वन की बात करते हैं। जैसे आपको मिल जाए वन से टू ऐसे करके, और यहाँ पर हमने लिख दिया एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर फलन है, व्यंजक भी बोलते हैं। तो इसका आप समाकलन करो, जैसे आपने प्रश्नावली 7.1 से प्रश्नावली 7.7 तक समाकलन सीखा है ना फलनों का, वैसे ही यहाँ पे करना है। केवल और केवल क्या है, निश्चित समाकलन में लिमिट का यूज है। तो लिमिट का यूज आपको और सीख लेना है, दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि प्रश्नावली 7.1 से लेकर प्रश्नावली 7.7 तक आप लोगों ने फलनों का समाकलन किया है, उतना तो आपने सीख लिया है, लेकिन एक स्टेप और भी आपको सीखना है, वो स्टेप है निश्चित समाकलन के। तो समाकलन प्लस निश्चित समाकलन, तब आपको मिलेगा समाकलन, ठीक है। तो यहां पर देखो इसका समाकलन हम करेंगे, x की घात n का फार्मूला लगाएंगे तो x क्यूब अपॉन थ्री लिख देना है और लिमिट वन से टू यूज कर लेना है। अब देखो हमने आपको बताया है कि लिमिट जो होती है वन से टू वो चर x की, x की होती या फिर चर x के लिए होती है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वन अपॉन थ्री आगे लिख लेंगे क्योंकि लिमिट x की होती है। यहाँ पर आपको क्या करना है, वन से टू लिख देना है।
ठीक है, वन अपॉन थ्री में हम लिमिट यूज नहीं करेंगे, हम लिमिट उसी में रखेंगे जो यहाँ पे जिसका समाकलन आपने किया है। चर यक्स में ही लिमिट रखी जाती है, इसकी जानकारी आपको हमने बता दी है। अब देखो यहाँ पे वन अपॉन थ्री पहले हम क्या रखेंगे, अपर लिमिट। तो अपर लिमिट रखेंगे यक्स के स्थान पर, और यहाँ पे कितनी घात है, तीन है, तो यहाँ पे ऐसे करके केवल और केवल चर आपको बदलना है, और घात हो या इनटू में कुछ भी हो उसको एट it is लिख लेना है। जैसे वन अपॉन थ्री हमने एट it is लिखा, आगे ये नहीं बदलेगा, केवल आपको चर के स्थान पर लिमिट रखना है। घात यहाँ पे तीन है, देखो एट it is हमने लिख दी है। अब इसके बाद आपको पता है बाद में माइनस आता है, फिर लोअर लिमिट रखी जाती है, लोअर नीचे वाली। तो यहाँ पर वन का क्यू ऐसे करके आपको रख लेना है। थोड़ा सा हल करेंगे, यहाँ पे कितना मिलेगा, दो की घातें तीन आठ मिल जाएगा, और वन का क्यू वन मिलेगा। हल करेंगे तो सात बटे तीन आएगा। तो हम बोलते हैं निश्चित समाकलन। निश्चित का मतलब होता है फाइनाइट आपको आंसर शीट मिलेगी, फाइनाइट आपको क्या मिलेगी, आंसर शीट। फाइनाइट आपको ये दिख रहा है निश्चित, इसी को बोलते हैं। जैसे आंसर शीट आपको संख्या में ही मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर पहला उदाहरण आपने सीख लिया है। अब दूसरा उदाहरण देखो, इसको हम रफ कर देते हैं। ये फार्मूला आप लोगों को याद जरूर कर लेना है, क्योंकि आगे की प्रश्नावली जब हम प्रगुण बोलते हैं या उनको गुणधर्म बोलते हैं, वहां पर हम सिद्ध करवाएंगे गुणधर्म, तो इसका यूज है, इसलिए बोल रहे हैं। अब देखो यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे ले लिया है जीरो से फोर ले लिया है, और हमने यहाँ पे एक्स क्यू ले लिया है ऐसे करके, ठीक है। अब इसका समाकलन करो तो यहाँ पर एक जोड़ लो अपान चार, जीरो से चार। आपने एक्स क्यू का समाकलन अनिश्चित समाकलन से किया, जो आप लोग पढ़ चुके हो। यहाँ पर केवल निश्चित समाकलन पढ़ रहे हो तो लिमिट का आपको सीखना पड़ेगा, यूज कैसे होता है। तो यहाँ पर एक बटा चार आगे ले लेंगे, लिमिट किसकी है यहाँ पे, अगर यहाँ पे डी के पास में एक्स है चर, तो एक्स की लिमिट है, ये जानकारी आपको होना चाहिए। अब जीरो से फोर आपको यहाँ पे लिमिट रख लेना है, पहले अपर लिमिट रखेंगे फिर बाद में लोअर रखेंगे। तो जब अपर लिमिट रखेंगे तो चार की घात चार मिलेगी, यहाँ पे चार की घात चार मिलेगी माइनस, फिर बाद में लोअर लिमिट रखेंगे जीरो की घात चार, एक बटा चार, और यहाँ पर जीरो आएगा तो आपको पता है इसे आपको चार बार लिख लेना है, क्योंकि एक तो कट जाएगा ना, और बाद में चाहो तो ऐसे करके लिख लो माइनस जीरो, लेकिन लिखेंगे नहीं।
इतना लिखो। अब चार से चार काट लो, चार चक्कू सोलह, सोलह चक्कू चौंसठ, इतनी आंसर शीट आएगी। आप लोग नोट कर लो। दो उदाहरण से आपने ये सीख लिया है कि निश्चित समाकलन में लिमिट का कैसे यूज होगा। अब प्रश्नावली सेवन मीन्स प्रश्नावली सेवन पॉइंट एट का बेसिक पढ़ाएंगे। देखो कैसे हम यहाँ पे रफ कर देते हैं। अब आप लोगों को यहाँ पे प्रश्नावली सेवन पॉइंट एट डाल लेना है और बेसिक पढ़ाएंगे, जानकारी बताएंगे आपको कैसे कैसे प्रश्नों का समाकलन आपको करना है। तो यहाँ पर प्रश्नावली हम लिख देते हैं सेवन पॉइंट एट का बेसिक। यहाँ पर सबसे पहले आपको लिख लेना है योगफल की सीमा के रूप में समाकलन। प्रश्नावली सेवन पॉइंट एट में जो प्रश्न है, आपको योगफल की सीमा, ये आपको दिख रहा है योगफल की सीमा, तो इसके लिए एक फार्मूला यहाँ पे लिख देते हैं, उसका यूज करके प्रश्नावली सेवन पॉइंट एट के प्रश्नों का समाकलन आप लोगों को करना है। देखो यहाँ पे हम फार्मूला लिखा देते हैं, समाकलन ए से b f x d x बराबर होता है limit h tends to zero, यहाँ पे एच होगा एफ ए पहला पद होगा, एफ ए प्लस एच दूसरा पद होगा। ये आपको यहाँ पे लिख रहे हैं फलन है, इन फलनों का मान निकालना पड़ेगा जब आपको फलन मिलेगा। अभी आपको यहाँ पर f a plus f a plus h लिख लेना है और f a plus two h लिख लेना है और plus f a plus three h यहाँ पे लिख लेना है, plus dot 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 last में देख लो plus f a plus n minus one. Last वाला पद आपको ध्यान देना है, इसे याद तो करना ही करना है पूरा फार्मूला, क्योंकि इन्हीं इसी फार्मूले का यूज करके प्रश्नावली सेवन पॉइंट एट के प्रश्नों का समाकलन करेंगे। समाकलन करेंगे मीन्स निश्चित समाकलन करेंगे। अगर समाकलन बोलेंगे तो उसमें अनिश्चित समाकलन भी आता है और निश्चित समाकलन भी आता है। तो हम इस फार्मूले का यूज करेंगे और निश्चित समाकलन आपको सिखाएंगे कि कैसे आपको करना है। तो लास्ट वाला पद देखो, f a plus n minus one into h, इसको आपको रट लेना है। यहाँ पे बॉक्स में हम ले लेते हैं पहले, यहाँ पे और भी आप लोग सीख लो, जहाँ एन एच, ये एन एच की जानकारी आपको और ले लेना है, N H B minus A, एन एच जो है यहाँ पर बी माइनस है, एन एच का मान निकलेगा लिमिट से बी माइनस ए, और एन एच का मान पॉजिटिव में ही निकलेगा हमेशा, इतना ध्यान रखना है। जब प्रश्नों को हल करवाएंगे तो वहां पर जब एन एच का मान निकालेंगे तो एन एच का मान हमेशा निकलेगा धनात्मक, ठीक है। इसको आपको लिख लेना है। अब इसका भी हम आपको यूज बताएंगे कि इस फार्मूले का कैसे यूज आपको करना है। तो देख लो यहाँ पे कुछ नोट लिख लो, फिर उदाहरण लेंगे और आपको समझाएंगे। पहला देख लो, सिग्मा एन बराबर होता है one plus two plus three plus dot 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 plus n, बराबर में आपको लिख लेना है n into n plus one upon two. बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर ये एन बना है कि यच बना है। अगर हम घुंडी, यहाँ पे घुंडी आपको दिख रही है, अगर आपको घुंडी दिख रही है तो यच है, अगर आपको घुंडी नहीं दिख रही है तो एन है। इसकी जानकारी भी दे देते हैं क्योंकि बहुत से बच्चे ये बोलते हैं ये एन बना है कि यच बना है। तो घुंडी अगर है तो यच बोलेंगे, अगर घुंडी नहीं है तो एन बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लास्ट में एन है और यहाँ पर भी एन है, तो इसको आपको और भी रट लेना है क्योंकि जब हम प्रश्नों को हल करवाएंगे तो इसका भी यूज होगा। अब देखो यहाँ पे सेकंड, सिग्मा एन स्क्वायर बराबर होता है वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का square plus dot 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 plus n square होता है n into n plus one two n plus one upon six. इसका भी आपको रट्टा लगा लेना है, ये डायरेक्ट आपको यूज करना है प्रश्नों में। आप लोग पढ़ चुके हो, थोड़ा सा यहाँ पे सही से लिख देते हैं, टू एन प्लस का वन, ठीक है। अब आप लोगों को दिख रहा होगा, आप लोग पढ़ चुके हो, क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके हो, समांतर श्रेणी में और गुणोत्तर श्रेणी में लास्ट में आपने ये कुछ विशेष श्रेणियां पढ़ी होंगी, तो वहीं से यहाँ पे हम लिख रहे हैं, आपको रट्टा लगा लेना है। अब तीसरा देख लो, सिग्मा एन क्यू अगर मिलता है तो वन का क्यू प्लस का टू का क्यू प्लस का थ्री का Q plus dot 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 plus का एन का क्यू। देखो ये जो पहला है वही आपको तीसरा मिलेगा, लेकिन होल स्क्वायर करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे n into n plus one upon यहाँ पे क्या है टू है, तो इस पूरे का क्या कर लेना है आप लोग, इस पूरे पर घात दो, यहाँ पे ऐसे करके ध्यान रखना है। पहला अगर याद है तो तीसरा ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अब एक उदाहरण लेंगे और इस फार्मूले का आपको यूज बताएंगे कैसे करना है। और प्रश्नावली सात दशमलव आठ जो है इसी फार्मूले पर आधारित है, बोलते हैं योगफल की सीमा। इसको हम रफ कर देते हैं।
तो यहाँ पर आप लोगों को लिख लेना है उदाहरण, आई बराबर जीरो से one x x d x. यहाँ पर ये हमने लिख लिया, एक उदाहरण ले लिया है। इसी से आपको समझाएंगे कि योगफल की सीमा के रूप में समाकलन ज्ञात करना है और उस फार्मूले का यूज करना है। देखो कैसे, सबसे पहले आपको यहाँ पे लिख लेना है एफ एक्स बराबर इसको एक्स, ठीक है। फिर एन एच का मान निकालना है, क्या होता है, बी माइनस ए होता है। तो यहाँ पर हम बी का मान रखेंगे, बी मिलेगा वन ऊपर और ए मिलेगा नीचे जीरो, तो वन मिला यहाँ पे। चाहो तो यहाँ पे ऐसे करके लिख लो, ए का मान वन है, ए का मान जीरो है और बी का मान वन है, इतना आपको लिखना पड़ेगा। अब यहाँ पर फार्मूले के लिए आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा योगफल की सीमा से, योगफल की सीमा से इतना लिख दो और फार्मूला यहाँ पे देख लो, एफ ए से B F x D x बराबर limit h tends to zero H into bracket में F A plus F A plus का H plus F A plus का two H plus dot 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 plus F A plus N minus one into H. ठीक है, अब आपको इसका मान, इसका मान, इसका मान और इसका मान कहाँ से निकालना है, इस फलन से। तो सबसे पहले आपको दिख रहा है ए ए ए, तो ए का मान रख लो यहाँ पे कितना है, जीरो। तो इसके आगे आपको लिखना पड़ेगा, यहाँ पर तो प्रश्न आ जाता है, लिमिट क्या है जीरो से वन यहाँ पे लिख लेना है और एफ एक्स का मान भी यहाँ पे रख लेना है ऐसे करके। और यहाँ पे देखो limit h tends to zero, ठीक है, और इंटू में आपको एच ब्रैकेट में पहले हम ए का मान रख लेंगे तो एफ जीरो मिलेगा, प्लस यहाँ पे रखेंगे जीरो प्लस एच मिलेगा, यहाँ पे रखेंगे तो F zero plus two H मिलेगा, plus dot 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 plus zero plus N minus one into H.
अब थोड़ा सा पहले हल करो, जीरो प्लस एच एच मिलेगा, यहाँ पे जीरो प्लस टू एच कितना मिलेगा, टू एच मिलेगा। पहले हल करेंगे फिर फलन के हम मान निकाल लेंगे जो फलन हमें दिया गया है। तो एक लाइन यहाँ पे देख लो, limit h tends to zero, h f zero का मान अभी तो ऐसे ही रखो, अभी फलन का मान नहीं निकालेंगे। अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ब्रैकेट में हल करेंगे। यहाँ पे एच मिलेगा, यहाँ पे कितना मिलेगा, एफ टू एच मिलेगा, प्लस डॉट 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 यहाँ पे कितना मिलेगा, f n minus one into h, इतना यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, अब आपको फलन के मान रख लेना है, थोड़ा सा रफ करेंगे, इतना आपको नोट कर लेना है। देखो यहाँ पर कैसे आपको मान रखना है, बराबर limit h tends to zero, यहाँ पे तो एच आएगा। अब आपको पता है कि एफ एक्स बराबर क्या था, फलन का मान एक्स था, तो एफ जीरो का मान निकालेंगे यहाँ से। तो यहाँ पे देख लो एक्स है तो एक्स आया, यहाँ पे क्या जीरो है, जब जीरो रखेंगे यहाँ पे तो जीरो मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखो एच है, यहाँ पर एच रख लो ऐसे करके, क्योंकि ये चर को चेंज करना है और कुछ नहीं, चेंज करना है। यहाँ पे टू एच है, रख लो यहाँ पे two h plus dot dot dot, last में देख लो कितना मिलेगा, n minus one into h. जब यहाँ पे एच है तो दूसरा पद एच आया है, तीसरे पद में फलन में टू एच है तो टू एच आया है, और लास्ट में कितना आएगा, अगर टू एच है टू एच आ रहा है, एच है तो एच आ रहा है, तो n minus one into h नहीं आएगा। चाहो तो रख लो या फिर सिमेट्री से आपको यहाँ पे ऐसे करके रख देना है। अब देखो यहाँ पे इतना आपको कर लेना है। यहाँ पर श्रेणियां बनती हैं, श्रेणियां बनती हैं या तो एपी या फिर जीपी। मान रखने के बाद देखो सबसे पहले आपको फार्मूला यूज करना है, फिर फार्मूले में ए का मान रखना है। ठीक है, ए का मान रखने के बाद फिर फलन का मान रख लेना है। जब यहाँ पर फलन के मान रख जाते हैं तब आपको एपी या जीपी बनाना है। एपी का मतलब होता है समांतर श्रेणी और जीपी का क्या मतलब होता है, गुणोत्तर श्रेणी। और फार्मूले आपको यूज करना है। देखो कैसे, यहाँ पे देखो limit h tends to zero ऐसे करके आपको लिख लेना है। अब देखो यहाँ पे जीरो है, केवल ये देखो एच प्लस टू एच और लास्ट में क्या है, एच है। तो अगर एच हम कॉमन ले लें तो यहाँ से कितना मिलेगा, वन मिलेगा, यहाँ से टू मिलेगा और लास्ट में कितना मिलेगा, एन माइनस वन, इतना आपको मिलेगा। अब बताइए जो हमने नोट में लिखाया है, जैसे ये समांतर श्रेणी है, ये क्या है, समांतर श्रेणी। तो समांतर श्रेणी के लिए हमने नोट में आपको लिखा दिया है। अभी आपको हम बताते हैं हमने क्या लिखाया था नोट में। इसी फार्मूले के बाद में हमने लिखाया था, देखो सिग्मा एन बराबर वन प्लस का टू प्लस का three plus dot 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 plus का एन होता है n into n plus one upon two, यही होता है। यहाँ पर देखो जब लास्ट में एन है तो यहाँ पे क्या आया था, एन आया था, और यहाँ पर देखो क्या है, एन माइनस वन। तो आपको क्या करना है, आंसर सीट में जहाँ जहाँ एन है कितना रख देना, एन माइनस वन, तो इसका मान निकल आएगा। ठीक है, इसका आपको यूज करना है, जो नोट में हमने पहला आपको फार्मूला लिखाया है। देखो कैसे हम आपको बताते हैं। Limit h tends to zero h, अब हम डायरेक्ट यहाँ पे रख लेंगे ऐसे करके सिग्मा एन माइनस वन। ठीक है, अब यहाँ पर देखो सिग्मा एन का मान इतना है और मेरे पास क्या है n minus one, answer sheet में जहाँ जहाँ एन है कितना रख देंगे, एन माइनस वन रख देंगे। तो ठीक है, रखो एन माइनस वन यहाँ पे रख लिया, यहाँ पे रखो तो एन माइनस वन, फिर यहाँ पे क्या है प्लस वन है, अपान में टू। अब इसे कैंसिल करो। ठीक है, अगली लाइन में आपको यहाँ पे लिख लेना है limit h tends to zero h, यहाँ पे देखो एच, यहाँ पे एन मिला तो n into n minus one upon two, इतना आपको यहाँ पे मिल गया है। इतना ध्यान रखना है, जैसे लिमिट हम यूज कर रहे हैं, लिमिट का बाद में मान रखना है, पहले ये भी सीख लो, मोटी बात आपको बता देते हैं, हिलोगे नहीं। पहले ब्रैकेट में एन एच बनाते हैं, एन एच बनाते हैं। पहले ब्रैकेट में क्या बनाते हैं, जैसे ये ब्रैकेट है, हमें क्या बनाना है, एन एच बनाना है। फिर एन एच का मान रखना है। पहले ब्रैकेट में एन एच बनाते हैं, उसके बाद एन एच का मान रखते हैं। नंबर तीन में बाद में लिमिट, ये आपको दिख रही है लिमिट, लिमिट का मान रखते हैं। ये मोटी बात हमने आपको बता दी है। कहाँ पर यूज होगी, सबसे पहले आपको ये ध्यान देना, सबसे पहले फार्मूला यूज करेंगे योगफल की सीमा, फिर उसके बाद हमें ए का मान रख लेना है ब्रैकेट में, फिर उसके बाद तीसरी स्टेप में क्या करना है, फलन के मान रखना है। फलन के मान के बाद में आपको श्रेणी बनाना है, या तो समांतर श्रेणी बनेगी या गुणोत्तर श्रेणी बनेगी, या फिर नोट में जो हमने एक दो तीन बताए या वो श्रेणी बन जाएगी। तो वही बन गई नोट वाली, होती तो समांतर श्रेणी है लेकिन डायरेक्ट आंसर शीट पता है। इतना रखने के बाद मैं यहाँ पे आ जाऊँ, ठीक है, यहाँ पे आ गए। अब आपको यूज करना पहले ब्रैकेट में, इस वाले ब्रैकेट में एन एच बनाते हैं। जब एन एच बन जाएगा, एन एच का मान रखना है। एन एच का मान स्टार्टिंग में निकाला था, कितना था, वन। एन एच का मान पहले आपको रखना है, इतना ध्यान रखना है। लिमिट का सबसे बाद में आपको यूज करना है, पहले एन एच का मान रखना है। एन एच का तभी मान रख सकते हो जब आप लोग एन एच बनाओगे इस ब्रैकेट में। देखो कैसे बनता है, अपने आप बनता है, हम नहीं बनाएंगे। देखो कैसे, यहाँ पे एन कितने हैं, एक यहाँ पे, एक ब्रैकेट में दो एन है, तो हमें एच जरूरत है। कितने एच की जरूरत है, दो एच की जरूरत है, क्योंकि यहाँ पे एन है, यहाँ पे एन है, दो एन है, तो हमें दो एच की जरूरत है, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, ठीक है, दो एच मिल गए, हम यहाँ पे एन एच बना लेंगे। देखो कैसे, थोड़ा सा यहाँ पे रफ करेंगे, बराबर में आपको लिख लेना है लिमिट। लिमिट का सबसे बाद में आपको मान रखना है एच के स्थान पे, पहले एन एच बना लो। ये वाला हमने एच किसे दे दिया, ब्रैकेट को दे दिया, तो एन एच माइनस का एच हो गया। समझते रहना है, यहीं पर खीर आपको खाना है, यही आपने खीर खा ले तो योग फल की सीमा से प्रश्न लग जाएगा, इतना ध्यान रखना है। ये खीर यहीं पे आपको निपटाना है, आगे खीर लेके नहीं जाना है। एच हमने ब्रैकेट में दे दिया, एन एच माइनस एच हो गया। अब जो यहाँ पे एन बचा ना, इसको हम ये वाला दे देंगे, तो एन एच बन गया, एन एच देख लो, अपान में आपको दो लिख देना है। अब आपको एन एच का मान रखना है सबसे पहले, limit h tends to zero, N H का मान कितना है, वन है, ठीक है। एन एच का मान रखने के बाद देखो, एन एच का मान रखने के बाद या रखना है, बाद में लिमिट का मान रखते हैं। अब एच के स्थान पे आपको क्या रख लेना है, जीरो रख लेना है, क्योंकि एच टेंस टू यहाँ पे जीरो दिख रहा है, तो जीरो दिख रहा है रखो, तो यहाँ पे वन होगा, ठीक है, one minus zero upon two, तो आंसर शीट क्या निकली, वन अपॉन टू, किसके बराबर थी, जीरो, जीरो टू वन, और फलन का कितना था यहाँ पे मान, एक्स था, ठीक है, ये निकली है। ऐसे करके आपको योग फल की सीमा का यूज करना है। एक उदाहरण से हमने आपको समझा दिया है। जैसे बहुत से स्टूडेंट ये भी कहते हैं कि सर, अभी इसको हम सही से लिख देते हैं फिर आपको बता रहे हैं। बहुत से स्टूडेंट क्या कहते हैं, बहुत से स्टूडेंट या ये कहते हैं कि अगर हम इसका ऐसे समाकलन कर लें, जीरो से वन ए एक्स डी एक्स, कैसे कर लो, जो पहले हमने फार्मूला पहला बताया था उसके बाद में उदाहरण बताए थे वैसे कर लें, तो हमने उनसे ये कहा कर लो ऐसे करके, डायरेक्ट कर लो एक्स की घात एन। फिर उन्होंने कहा, किसने कहा, छात्रों ने कहा, प्यारे बच्चों ने कहा कि वन अपॉइंट टू आगे ले लो भाई, ले लिया वन अपॉइंट टू, फिर फिर बच्चों ने ये ये कहा कि अब लिमिट रख लो, हमने कहा ठीक है रख लो। फिर बच्चों ने कहा अपर लिमिट माइनस के बाद में लोअर लिमिट, तो अगर देखा जाए वन अपॉइंट टू आ गया। तो बच्चों ने कहा सर अगर ऐसे कर लें तो नंबर नहीं मिलेंगे। हमने उनसे ये कहा है कि ऐसा करने से आपको आंसर शीट मिल जाएगी, ऐसा करने से आपको आंसर शीट पता लग जाएगी, लेकिन मेरे भाई प्रश्न में प्रश्न में लिखा होता है योगफल की सीमा। क्या लिखा होता है? योगफल की सीमा। अगर प्रश्न में ना लिखा हो योगफल की सीमा, तब आपको ऐसे करके कर लेना है, नंबर पूरे मिलेंगे। अगर प्रश्न में देख लेना, प्रश्नावली सात दशमलव आठ की जो हिंदी है देख लेना, वहां पर आपको योगफल की सीमा लिखा हुआ मिलेगा। जब योगफल की सीमा लिखा हुआ आपको मिलेगा तो फार्मूले का यूज करके समाकलन करना है। देखो यहां से आपको आंसर शीट तो पता लग जाएगी, फिर आपको पता है अगर कहीं ना कहीं गलती भी हो जाए तो आपको आंसर शीट अगर पता है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो गलती नहीं होगी आपसे। अगर बाय चांस हो भी जाती है बीच में कहीं तो आंसर शीट तो आपको पहले से पता होगी, आप लोग रख लेना है, पूरे ही नंबर मिलेंगे। क्योंकि हमें गणित में क्या चाहिए होता, सौ में से सौ नंबर, चाहे वे छल से आए चाहे बल से आए, ठीक है। तो इतना आपको हमने बेसिक पढ़ाया है। प्रश्नावली जो सात दशमलव आठ का है बेसिक पढ़ा दिया, और अब अगली क्लास में हम प्रश्नावली सात दशमलव आठ के प्रश्नों का गर्दा उड़ाएंगे, ठीक है। तो लाएंगे अगली क्लास में प्रश्नावली सात दशमलव आठ के प्रश्न। तो अगर ये मेरी क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फ्रेंड सर्कल में। और मैं तो भाई Manav sir, उस चैनल को भी सभी स्टूडेंट सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि वहां पर हमें बन के चाहिए, हंड्रेड परसेंट आपको बन के करना ही है। वहां पर भी गर्दा उड़ रहा है, जो बच्चे नहीं सीख पा रहे हैं यहाँ पर, तो वहां पर भी सिखा रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा सीखो, ज़्यादा से ज़्यादा सीखो, तभी सौ में से सौ गणित में आ सकते हैं। ये मेरा आपसे वादा है, हम आपके गणित में सौ में से सौ लबा देंगे। तो मिलते हैं अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। धन्यवाद।